अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे Mix Veg Biryani, जिसको देखकर आपको ऐसा लगेगा जैसे कि ये देग में बनी हो और टेस्ट ऐसा है कि खाने वाले जो है ना बार बार इसको बनाने की डिमांड करेंगे। बहुत ही टेस्टी बनती है और बहुत आसानी से बनकर तैयार हो जाती है और ढेर सारी सब्जियां ऐड करते हैं तो ये काफ़ी हेल्दी भी होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले सब्जियों को मैरिनेट कर लेते हैं। एक बोल ले लेंगे, इसमें एक शिमला मिर्च को चॉप करके डालेंगे, दो गाजर को चॉप करके डालेंगे और एक गोभी है, छोटी सी गोभी है ये, तकरीबन एक कप के करीब होगी। और एक कप ताज़ी छिली हुई मटर है और एक कप के करीब है french beans. ये सब्जियां हम इसमें डाल देते हैं। इसी के साथ दो मीडियम साइज़ के आलू भी इसमें डाल देंगे। यहाँ पर अपनी पसंद की सब्जियाँ आप ले सकते हैं। अब इसमें थ्री बाय फोर कप यानी कि 150 ग्राम दही डालेंगे। एक टीस्पून इसमें नमक डालेंगे। नमक मैं डाल चुकी हूँ पर वो शायद शूट नहीं हो पाया। अब एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर इसमें डालेंगे और एक चौथाई टीस्पून हल्दी का पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून भर के डालेंगे धनिया का पाउडर। इसी के साथ इसमें हरे धनिए और पुदीने के पत्ते डाल देंगे एक एक मुट्ठी। और इसी के साथ इसमें तली हुई प्याज जाएगी। दो मीडियम साइज़ की प्याज़ों को मैंने तल लिया था, गोल्डन फ्राई कर लिया था, तो दो हिस्सा इसमें डाल देंगे, एक हिस्सा बचा लेंगे बिरयानी की लेयरिंग के टाइम इसका इस्तेमाल करेंगे। रख देते हैं इसको एक साइड में। और ये जो Ingredients हैं इनको हम अच्छी तरह से मिला देंगे, खूब अच्छे से मिक्स कर देंगे और 10-15 मिनट के लिए इसको मैरिनेशन के लिए छोड़ देते हैं। जब तक हमारी सब्जियां मैरिनेट हो रही हैं, बिरयानी का एक खुशबूदार सा मसाला तैयार कर लेते हैं। और तकरीबन आधा टीस्पून काली मिर्च, एक चौथाई टुकड़ा जायफल का, एक टुकड़ा जावित्री का, छः छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, एक बादियान का फूल, एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, दो दो इंच के छोटे छोटे टुकड़े दालचीनी के और छः सात लौंग को एक मिक्सी के जार में डालेंगे और इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। तो इस तरह से एक बहुत ही खुशबूदार सा हमारा बिरयानी का मसाला बनकर तैयार है। बहुत ही फ्रेगरेंट ये मसाला बनता है और जितनी बिरयानी हम बना रहे हैं उसके लिए ये सफिशिएंट है। चलिए बिरयानी बनाना शुरू करते हैं। पॉट के अंदर आधा कप यानी कि 125 एम एल के करीब तेल गरम कर लेंगे और जब तेल गरम हो जाएगा इसमें एक मीडियम साइज़ की प्याज को फाइन स्लाइस करके डाल देंगे। अब हमें यहाँ पर प्याज को बस हल्का सा सॉफ्ट होने तक और हल्का सा पिंकिश हो जाने तक फ्राई करना है। बहुत ज़्यादा इसको गोल्डन नहीं करना है क्योंकि ऑलरेडी हम गोल्डन करी हुई प्याज इस्तेमाल कर चुके हैं। हाँ, यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, ये जो मैं तेल इस्तेमाल कर रही हूँ ये वही तेल है जिसमें मैंने प्याज को गोल्डन फ्राई किया था। तो इस तेल के अंदर बहुत फ्लेवर है, इसलिए इसी तेल का इस्तेमाल कीजिएगा जिसमें आप प्याज को गोल्डन फ्राई करके रखें। तो जब यहाँ पर हमारे प्याज हल्की सी गुलाबी हो जाएगी, एक टेबल स्पून भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे और पाँच से छः हरी मिर्च डाल देंगे। बीच से स्लाइस करके इसको कट कर लीजिएगा। अब हमें इसको एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेना है, जिससे कि अदरक लहसुन की कच्ची स्मेल ख़त्म हो जाएगी। और एक से डेढ़ मिनट भूनने के बाद अब हमने जो सब्जियां मैरिनेट करके रखी हैं वो हमें इसमें मिला देनी है और हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए हमें सब्जियों को भून लेना है।
तो यहाँ पर दो से तीन मिनट मैंने इसको भुना है और जो दही है और सब्जियाँ हैं उसने अपना पानी छोड़ दिया है। तो इसी बीच में हमें इसमें डाल देना है जो बिरयानी का मसाला हमने बनाया है, खुशबूदार मसाला बनाया है, वो पूरा मसाला इसमें डाल देंगे, मिला देंगे इसको। और अब इसी पानी में जो कि सब्जियों ने और दही ने छोड़ा है उसमें हमें सब्जियों को गला लेना है। तो ढककर इसको लो फ्लेम पर पकाएंगे तकरीबन 15 से 16 मिनट के लिए। जब तक पका लेंगे जब तक हमारी सब्जियां जो हैं वो 60 टू 70 परसेंट कुक नहीं हो जाती हैं। 100 परसेंट सब्जियों को नहीं पकाना है क्योंकि हमें सब्जियों में क्रंच बनाए रखना है। अगर आप 100 परसेंट अभी पका लेंगे और फिर दम के टाइम पकाएंगे तो जो सब्जियां हैं ना वो ओवर कुक हो जाएंगी। चलिए जब तक सब्जियां पक रही हैं हम बिरयानी के चावल उबाल लेते हैं। तो एक पॉट के अंदर दो से ढाई लीटर पानी उबाल लेंगे। जितने चावल लेने हैं उसका चार से पाँच गुना ज़्यादा पानी लेंगे। तो आधा किलोग्राम मैं चावल ले रही हूँ तो मैंने ढाई लीटर के करीब पानी उबाल लिया है। और इसमें हम दो टेबल स्पून नमक डाल देंगे। नमक हमें खुला हुआ रखना होता है क्योंकि जो पानी है वो ड्रेन हो जाता है तो चावल बहुत कम नमक एब्जॉर्ब कर पाते हैं, तो तेज़ नमक हम इसमें रखेंगे। दो इंच का इसमें दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे, दो तेज़ पत्ते डाल देते हैं और इसी के साथ इसमें नींबू का रस डालेंगे तो आधे नींबू का रस हम इसमें निचोड़ देंगे और एक टेबल स्पून तेल डाल देंगे जिससे कि चावल खिले खिले रहेंगे और एक टीस्पून शाही ज़ीरा डाल देंगे। आपके पास शाही ज़ीरा नहीं है तो आप सफ़ेद ज़ीरे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि नॉर्मल ज़ीरा आप रोज़मर्रा यूज़ करते हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जब पानी में हाई फ्लेम पर उबाल आने लगेगी हमें इसमें भीगे हुए चावल डाल देने हैं। तो मैंने टू एंड हाफ कप यानी कि हाफ के जी बासमती लॉन्ग ग्रेन राइस लिए हुए हैं जिनको मैंने आधे घंटे पहले भिगो दिया था। अगर आप सेला चावल यूज़ कर रहे हैं तो कम से कम डेढ़ से दो घंटा उनको भिगो लीजिएगा। अब हमें यहाँ पर चावलों को इतना पका लेना है कि जो हमारे चावल हैं उसमें बस ट्वेंटी परसेंट के करीब कनी रह जाए, हल्के से कच्चे रह जाएं। इनको हंड्रेड परसेंट नहीं पकाना है क्योंकि बाकी कुकिंग हमें दम के टाइम करनी है। उबाल आने के बाद पाँच से छः मिनट मैंने इनको पकाया है और चावल जो हैं तकरीबन एटी परसेंट कुक हो चुके हैं। अब हमें इसमें से आधा कप पानी निकाल लेना है। इस पानी का इस्तेमाल हम बिरयानी की लेयरिंग के टाइम करेंगे जिससे कि हमारे चावल अच्छे से दम हो जाएंगे। और इन चावलों को हम छान लेते हैं। इधर हम सब्जियां चेक कर लेते हैं। तकरीबन 16 से 17 मिनट मैंने इनको लो फ्लेम पर पकाया है। तकरीबन हमारी सब्जियां जो हैं 60 टू 70 परसेंट कुक हो चुकी हैं। देखिए हल्की सी इनमें एक कनी बाकी है। इसी तरह की हमें इनमें कनी रखनी है, एकदम 100 परसेंट इनको नहीं पकाना है। ये देखिए इस तरह से क्रंच होना चाहिए इनके अंदर। तो बस अब हमें बिरयानी की असेंबलिंग कर लेनी है। तो एक पॉट ले लेंगे, वही पॉट लिया है मैंने जिसमें कि मैंने चावल उबाले थे। नीचे मैंने थोड़ा सा तेल लगा दिया जिससे कि चावल चिपकेंगे नहीं। अब चावल को हम तीन हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। पहली लेयर इसमें लगाएंगे। अब ये थोड़ा सा फूड कलर और Kewra water है जिसको मैंने घोल कर रख लिया है, ये हम इसमें थोड़ा सा डाल देंगे। जो हमने प्याज बचा ली थी वो हम इसमें डाल देंगे। हरे धनिए और पुदीने के पत्ते इसमें डाल देंगे। अब हमने जो सब्जियां बनाकर रखी हैं बिरयानी के साथ, ग्रेवी के साथ, उसका एक हिस्सा इसमें डाल देंगे, एक हिस्सा बाद में इस्तेमाल करेंगे। चावल का एक हिस्सा फिर से इसमें डाल देंगे और बाकी का बचा जो हमारा वेजिटेबल के साथ बिरयानी का मसाला है इसमें डाल देंगे। अब बाकी के बचे हुए चावल इसमें डाल देंगे।
तो इस तरह से हमारी परतें लग चुकी हैं। अब हमने जो पानी निकाला था चावलों में से, वो हमें इसमें पूरा डाल देना है। साथ में Kewra water और फूड कलर डाल देना है और इसमें तली हुई प्याज डाल देंगे, हरा धनिया और पुदीना डाल देंगे। और खुशबू के लिए मैं इसमें एक टेबल स्पून के करीब देसी घी डाल रही हूँ। ऑप्शनल है, लेकिन खुशबू बढ़ जाएगी बिरयानी की। और चावल भी अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं इससे। अब हमें इसको ढक देना है और अब हम इसको हाई फ्लेम पर पहले दो मिनट के लिए पकाएंगे और दो मिनट के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। अगर आपका जो पैन है वो हैवी बॉटम है तो आपको इसके नीचे तवा लगाने की ज़रूरत नहीं है और अगर आपका पैन हल्का है तो नीचे एक तवा लगाकर इसको लो फ्लेम पर पंद्रह से बीस मिनट के लिए दम कर लेंगे। तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं हमारी बिरयानी को दम होते हुए और हमारी बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही फ्रेगरेंट, एकदम खुशबूदार Mix Veg Biryani बनकर तैयार है। बहुत ही फ्रेगरेंट, बहुत ही खुशबूदार ये बिरयानी बनती है और इस बिरयानी को खाने के बाद, बनाने के बाद आपको बिल्कुल भी नॉन वेज की क्रेविंग नहीं होगी। ये इतनी टेस्टफुल बनती है कि इसके सामने चिकन बिरयानी, मटन बिरयानी सब फेल हैं। बहुत ही ज़बरदस्त बनती है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा Mix Veg Biryani की इस ज़बरदस्त सी रेसिपी को, क्योंकि मुझे पूरा यकीन है ये रेसिपी आपको बेहद पसंद आने वाली है। सर्दियों का मौसम है, अल्हम्दुलिल्लाह हर तरह की सब्ज़ी मार्केट में अवेलेबल है। तो इस तरह की डिशेस आप बनाएं और अपने बच्चों को खिलाएं, अपनी फैमिली को खिलाएं। जो सब्ज़ी नहीं भी खाते हैं ना, वो इस तरह की आप बिरयानी बनाकर उनको खिलाएंगे तो वो दोबारा से मांग मांग कर इसको खाने वाले हैं। बहुत पसंद आने वाली है। फैमिली में हर कोई इम्प्रेस हो जाएगा जब आप इस बिरयानी को बनाएंगे। और इस बिरयानी के साथ मैंने एक बहुत ज़बरदस्त सा रायता भी बनाया हुआ है। इस रायते की वीडियो मैं इसी वीडियो के लास्ट में अटैच कर रही हूँ, तो आप चाहें तो वीडियो को पूरा देखकर वो रायता भी इसके साथ बनाएं। इस बिरयानी का जो टेस्ट है ना वो दुगना हो जाएगा। तो चलिए अब इसके साथ सर्व करने के लिए एक ज़बरदस्त सा रायता बना लेते हैं। एक कप मैंने दही लिया हुआ है, इसमें एक चौथाई कप मैंने पानी डालकर अच्छी तरह से इसको फेंट लिया है। अब इसमें एक चौथाई चम्मच नमक डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच काला नमक डाल देंगे, एक चौथाई चम्मच भुना हुआ ज़ीरा, एक चौथाई चम्मच काले मिर्च का पाउडर डाल देंगे और एक चौथाई चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे और अच्छी तरह से इसको मिला देंगे। तो इस तरह से ये एकदम मिक्स बढ़िया से हो गया है। अब इसमें एक चौथाई कप डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज, एक चौथाई कप बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे और हरी मिर्च डाल देंगे। आप खीरा भी इसमें डाल सकते हैं और अच्छी तरह से इसको मिला देंगे और ये हमारा रायता बनकर तैयार है।